नमस्कार मैं स्वाती MPCG 24 News एड स्पेस में आप सभी का स्वागत है आईए नजल डालते आज की कुछ खास ख़बरों बर पिंजरा पोल गौसाला चरीटेबल ट्रस्ट की भूमी मुक्त कराने भटक रहे ट्रस्ट के कारे करता हमारे समादातों को जानकारी देते हुए समाद सेवक नरेंद्र कुमार ने बताया कि हम सभी समाद सेवक कलेक्टर कारेले में पुने सिकायत लेकर जीला कलेक्टर महोदे के समक्ष प्रस्तूत हुए जिला कलेक्टर महोदे ने सिकायद तो पढ़ ली पर कारेवाही करने हे तू कोई सकारात्मक जवाब नहीं दिया 31.2023 को गौसाला की भूमी को भू माफियाओं से मुक्त कराने हे तू अपर कलेक्टर सेरसी हे मीना को सिकायद दिया था लेकिन 15 दिन हो गए इस सिकायद पर अभी तक किसी प्रकार की कोई कारेवाही नहीं की गई आज पुना कलेक्टर महोदे जी के सामने अपनी सिकायद प्रस्तूत कर उन्हें भू माफियाओं पर सक्त से सक्त उचित कारेवाही की मांग की है अब देखना यह है कि जीला कलेक्टर महोदे कितनी ततपरता से सासकी एवं गौसाला की भूमी को भू माफियाओं से मुक्त कराते हैं एक महापूर्व कलेक्टर महोदे जी ने मात्र 12 घंटे में करम मेता छेतर में 5-50 करोड की सास की भूमी भूम माफियाओं से मुक्त कराया था, जिसे देख कर मुझे लगता था, जीला कलेक्टर महोदे जी मेरे सिकायत को बड़ी गंभीरता से लेकर गौसाला की भूमी को मु समक्ष आमरण अंसन पर बैठ जाऊंगा, साथी माननी उचनियाले महोदे जी के समक्ष समस्ते दस्तावेजों के साथ जनहित ज्याची का प्रस्तूत करूँगा, एंपिसीटि 24 नीज एक्सप्रेस जबलपुर से संभागी पिरचेफ राजकुमार यादोग रिपोट तो उन्हें गलत तरीके से अपने नाम पे दर्च करवा कर बड़े सहर के बड़े बिजनिसमेन रसूपदारों को बेज दिया है इसकी में लगातार से काक कर रहा हूं लेकिन यहाँ से कोई कारवाई नहीं हो रही आज पुना मैंने जन सुनवाई में जिले कलेक्टर मोहद मोदेजी के दर्वाजी खट-खट आऊंगा यह नाम बताएंगे अपने नरेंद्र कुमार के साइट में सतंता संदानी के पुत्र हूं जो उत्तरादिकारी प्रमान पत्र के लिए बटा कर आए और पहुत साल से दो तीन साल हो गए और बटाते हैं और अभी तद मेरा पत् अजन समय में कई बोला गिए नंत्वाई में आते हैं जन सब्सक्राइब करना इसके बाद में अपना पार्ति लेकी अठक लो यह तबत्त प्रमल्पया कहने हैं मैं यहीं जवालपुर का हूँ, थाय नवाची है, जी.